कि हाई वेलक की इस वीडियो एंदर हम कवर करने वाले है और रोमर प्रोス ने यार इस पोरम की अंदर जैसे कि इसका naam बोलता है और पिक प्रोड प॥न देखने वाले है पहले रोड साइड साइड की होता क्या हैton वेज़ जाने पर बहुत बार तो हम ऐसे सोचते हैं कि आप रूख जाएं बहुत बार ऐसा भी होता है कि कोई वहां पर रुख नी करता लोगो को लगता है इनके पास में जो भी कॉलिटी होगी किसी वी चीज की काफी चीप होगी याद नहीं खरी देंगे यहांसे तो यह है यह जो छोटे-छोटे शैड आपको देखने को मिलते हैं ऐसे तैयार किये वे जो दुकाने होती हैं जो आपको हाइवे पे एकदम इस कहानी के रूबर्ट प्रॉस्ट हम लोगों को सच में बहुत बड़ा डिफरेंस जो है वो बताने वाले हैं कि किस तरीके से सुसाइटी आक्चिली दो पार्ट में डिवाइड़ है एक तरफ नहीं आपको सुसाइटी के वो लोग देखने को मिलेंगे जिनके पास में ब गुझारा तक आतक नहीं होता तो आपको नहीं यह दोनों के बीच का यहाँ तरीके से ब्रिज यह रोड़साइट स्टैंड यहां पर दिखेगा तो चली फटावट से इस प्रोम की शुरुवात कर लेते हैं तो देखो यहां पर शुरुवात कैसे होती है यहां पर और जितासा अच्छाइब इस चोटा सा नए अच्छा कर देया है और रुरॉद Conference is tonight of the road, road के किनारे पर यह आपको देखने को मिलेगा, where the traffic sped, मतलब यह आपको highway पर देखने को मिल जाएगा, जहां से traffic जाता है, बहुत सारी गाड़ियां जाती है, बहुत सारे लोग जहां से गुजड़ते हैं, तो वहां पर उनी रोडों के, उनी रोड के edge पर यह आपको pathetically plaid, यह जो road side stand है, यह road side stand यहां पर लगाया गया है, और देखो न, यह कितना pathetically plea करने की कोशिश कर रहा है, विनती करने की कोशिश कर रहा है, कितनी terrible condition के अंदर यह है, कितनी दया की इसे requirement है, और कितनी उस condition में उने के बावजूद आपसे विनती यह कर रहा है, कि कोई तो यहां पर रुको और हमारे produce को खरीद लो, यार अब एक road side stand जो है, वो विनती नहीं कर सकता, and that is why road side stand को यहां पर personify किया हुआ है, यह पहला लिटरी डिवाइस आपको यहां पर मिल गया, मतला अगर आप देखोगे, यह road side stand जो है, इसको यहां personify किया हुआ है, क्योंक कि आप लोगों से गुजारिश कर रहा है, कि प्लीज यहां पर आईए और आकर कुछ खरीद लीजे, इसके बाद में क्या होता है, देखो, it would not be fair to save for a doll of bread, बोला कि यह जरूर यहां पर प्ली करता है, गुजारिश करता है, विनती करता है आपते, कि कोई तो यहां पर रु रोकना नहीं चाहता है भीक के लिए, यह आपको नहीं रोकना चाहते हैं कि आप रोटी का एक तुकड़ा इन्हें दे दीजे, याने के भीक इन्हें दे दीजे, यह नहीं चाहते हैं कि आप आईए और रुक कर इन्हें, इनके उपर दया कर दीजे, दया करके इन्हें भीक दे डीजे बलकि ये क्या करना चाहते हैं ये चाहते हैं कि आप रुकिये और इनसे पर्चेस कीजे आप रुकिये और रुक कर इनसे कुछ खरी दिये मतलब इन्हें पैसा दीजे but for some of the money the cash whose flow supports तो basically वो बताना चाहते हैं कि हमें ये नहीं चाहिए हमें आपके रोटी का टुकडा नहीं चाहिए हमें भीक नहीं चाहिए हमें तो पैसा चाहिए हमें तो वो cash चाहिए जो cash support करता है the flower of cities वो cash चाहिए हम लोगों को जो cash क्या करता है जो cash city के लोगों को city के rich लोगों को the flower of cities याने के city के rich लोगों को support करता है हमें वही पैसा चाहिए जो पैसा इन flowers को इन rich लोगों को fade नहीं होने देता ये वही पैसा चाहिए जो इन्हें एकदम खिला हुआ रखता है इनके जीवन को चलने देता है, इनकी lifestyle को बढ़िया बनाता है, तो जो पैसा ना, इन city वाले लोगों के पास में है, जिससे ये city में एक दम S.E.S. कर रहे होते हैं, हमें भी वही पैसा चाहिए, जो पैसा इने मुर्जाने नहीं देता, क्योंकि वो पैसा फिर हमें भी खुश पारिश क्या है, वो तो आप समझी गए हो किस तरीके से वो ये चाहते हैं, कि आप उनसे बस पर्चेस कर लीजे, बट वो यहां पर बताते हैं कि हकीकत में होता क्या है, क्या सच में लोग यहां पर रुखते हैं, वो बताते हैं, the polished traffic, यह polished का मतलब हो गया, यहां पर यह ज अपना mind ahead, अपना सर उचा करके गाड़ी में आगे चले जाते हैं, यह कौन सा रुखते हैं, इनकी कहां नजर पढ़ती होगी एक roadside stand पे, अब यह जो polished traffic है, इसकी अंदर आपको देखने को मिलेगा, transferred episode, क्योंकि यह जो polished है, यह ट्राफिक नहीं है, यह जो polished है, यह लोग ह जब किसी एक बात को बताया, किसी एक word को, किसी एक word के साथ लगा दिया जाता है, पर यह adjective इसको denote करने की बजाया है, किसी और को denote करता है, तो उसे हम transferred epithet कहते हैं, और यहाँ पर यह बहुत important literary device आपको देखने को मिलेगा, polished traffic, बोला यह लोग रुखते नहीं हैं, यह तो स चले जाते हैं, और if ever a side moment, then out of thoughts, यह तो हमेशा ही होता है, हमेशा ही ऐसा होता है कि कोई नहीं रुखता, तीन हे एकड़म drive करते वे चले जाते हैं, पर अगर, अगर कोई रुखता है, कोई भी इंसान भूला भटका कभी रुख भी जाता है, at having the landscape, mad with the artless thing, तो आकर criticize करने लग जाते हैं, अरे क्या किया यार, इतनी अच्छी scenery थी, इतना अच्छे mountains थे, इतनी अच्छा landscape था, अपने घटिया paint से खराब कर दिया ना तुमने, रुखते भी हैं, तो रुख कर criticize करते हैं, दो चीज़े सिखा कर और चले जाते हैं, अरे कितने बुद्धु हो तुम, कितने बुद्धु हो, तो रुख कर ज्यान देकर चला जाता है, ऐसे नहीं कि आकर इन लोगों को support करें, इस insignificant, आपके लिए insignificant help इनके लिए कितनी बड़ी हो सकती हैं, तो आकर इनकी मदद करें, नहीं, बुला तुम आते हो, हां, तुम आते हो तुम्हें ये दिख जाता है, कि कितना खुबसूरत landscape है, और इतने खुबसूरत landscape को ये बरबाद कर रहे हैं, हां, अपने इस गंदे से paint से बरबाद कर रहे हैं, ये दिख जाता है कि North का sign गरत लगाया, South का sign गरत लगाया, तुम्हें ये नहीं दिखता, कि हम क्या offer करते हैं, तुम्हें roadside stand पे हमने जो यहां पर offer किया हुआ ह क्या offer करता है farmer, farmer offer करता है wild berry, बुला तुम्हें हमारी wild berries नहीं दिखती जो इतनी प्यारी प्यारी basket के अंदर हमने सजाई हुएं तुम्हारे लिए, कि तुम आओगे और इन berries को खरीदोगे, हां, तुम्हें नहीं दिखता है यहां पर हमारा एकदम तेड़े, तेड़े मु नहीं दिखती है कि इतनी धिऒस हम आपको यहां पर सेल करते हैं इतनी अच्छे वेजेटेबॉस हम आपको यहां पर सहल कर रहे है एक उसी की बह benefici की बहन है लोकी बहन हाई है, इसके अंदर शिल्वर दॉट्स उते में निखले वे तो बोला कि इतनasto ऑपु इतने अच्य प्रूट्स वेजिटेबल्स यहां पर सेल कर रहे हैं वह नहीं दिख़ा तुम्हें तुम्हें यह दिख रहा है कि यहां पर फाइन जो है वह इंटा लगाया हुआ है यहां पर लैंज किप हमने खराब कर दिया अरे यार अगर कोई एक इंसान यहां पर आ रहा है इस सब्सक्राइब करें लोग आकर यह सारी चीज़े पूछते हैं तो बहुत ही जादा यहां पर पूछे जा रहे हैं तो गुस्ते में कहा गया है यूद पर टूम कितने में हो तुम कितने कितने सेल्फिश हो सिर्फ अपने बारे में सोचते हो अपने पैसे के बारे में सोचते हो insignificant help नहीं कर सकते थोटी सी भी help नहीं कर सकते अगर कुछ berries ले जाओगे तो कौन सा पूरा का पूरा तुम्हारा ये जितना भी तुमने कमाया है वो हमारे नाम हो जाएगा थोड़ी सी berries ले कर जाओगे हमारी कितनी help हो जाएगी पर तुम तुम selfish हो ले जाओ अपना पैसा नहीं चाहिए चले जाओ ले जाओ अपना पैसा नहीं चाहिए अब यहां पर एकदम से ये तो अलगी बात हो गई यार यह क्या हो रहा है अभी यहां पर हम लोग को यह roadside stand बुला रहा है यार हमसे कुछ खरीद लो और जब वहां पर लोग जाते हैं तो यार गुस्ता तो आएगाई अगर कोई आ रहा है कोई कुछ खरीद नहीं रहा है आसा लगी और आकर क्रिटिसाइज और करके जा रहे है यह नहीं दिक्रा इतना सब कुछ वहाँ पर offer किया हुआ है farmer के द्वारब कुछ भी कहो पर हमारी complaint तो यह नहीं होगी कि भाई scenery खराब हो गई, paint साई नहीं है, n गलत है, s गलत है poet कहते हैं कि यार यह तो देखो, यह तो माजरा हमारा नहीं होगा यह complaint तो हमारी नहीं होगी, poet हमारे पास में अलगी complaint लेकर आया है poet हमारे पास में अलगी complaint लेकर आया है, वो कहते हैं कि तुम चूनी समझते हैं यह लोग क्या कहना चाहते हैं, क्यों मज़े ले रहे हो इन लोगों के तुम क्यों नहीं समझते हो कि ये farmers क्या कहना चाहते हैं तुम क्यों नहीं समझते हैं उनके उस जर्द को जो वो दर्द बाहर दिखाते नहीं है कि वो तुमसे कैसे plea करना चाहते हैं तुमसे गुजारिश करना चाहते हैं कि उनकी मदद करतो तो poet कही न कही अभी हम लोगों को ये चीज़ बताने की कोशिश कर रहे हैं कि तुम्हें नहीं समझ में आता कि वो तुम पे कितना वरोसा करते हैं तुम्हें नहीं समझ में आता कि वो ये roadside stand तुम्हारी वज़े से डाले हुए हैं उन्हें ऐसा लगता है कि तुम यहां से कुछ खरीदोगे तुम्हें नहीं दिखता है उनका गम जो वो चुपा कर बैठते हैं हाँ तुम्हें कहना ही पड़ेगा क्या तुम्हें बताना ही पड़ेगा कि exactly वो क्या चाते क्या करते तब जाकर तुम उनकी मदद करोगे हाँ बोला अभी exactly है क्या यह हाँ क्यूं क्या exactly है जो तुम्हें actually हमें शो करना चाहिए यह पूरी कहानी क्या है देखना इनकी इनकी खुटकी जुबानी सुना You are far from the city we make our roadside stand देखो ना city से कोल तो दूर हम हमारा roadside stand लगाते हैं हम अमारा ठेला लगाते हैं and ask for some city money to feel in half और हमें क्या चाहिए हमें चाहिए कि यार सिटी से आने जाने वाले लोग जो है वो इस roadside stand पर रुखे और अपना city वाला पैसा जो उनके पास में several avenues है इतने सारे options है और इतने सारे options से उन्होंने कमाया है बस अपना city वाला पैसा हमारे साथ भी शेयर करें अरे हम काम सी भीक मांग रहे हैं हम लोगों से कुछ खरीदी ले to try if it will not make our being expand अरे हम भी तो देखें उस पैसे का जादू हां उस पैसे की उस पैसे की माया किस तरीके से यह जो पैसा है यह पैसा actually किसी इंसान की lifestyle बदल सकता है wrong group change कर देता है अरे हमें भी तो experience करने दो उस पैसे को तो बोला कि हमें भी वो पैसा चाहिए तक हमारी lifestyle भी जो है वो change हो जाए इन farmers की भी lifestyle change हो जाएगी अगर इनको वो पैसा मिलेगा अगर इन्हें हम support करेंगे अच्छा इनके भी कुछ सपने हैं ऐसा नहीं होता हर मूवी की अंदर हम जब भी कोई मूवी देखते हैं तो हम सपने देखते हैं एक इंसान होता है जो बहुत जादा स्ट्रगल कर रहा होता है और वो जितनी स्ट्रगल कर रहा होता है उस स्ट्रगल में हर बार ऐसे यूनों वो हारता जाता है बट देन उस मूवी के आखिर में एक हैपी एंडिंग होती है अगर हम एक ही direction के अंदर हम काम करते रहते हैं हम determined रहते हैं तो एक दिन हमारी success होती है लोग हमारी मदद करते हैं हम successful बनते हैं अपने सपनों को जीते हैं तो बोला हमें भी तो हक है उन moving pictures के promise को जीने का हमें भी तो वो movies वाली जिन्दगी जीनी है जो ये city people जी रहे हमें भी तो वो जिन्दगी जीनी है हमें भी तो वो promises जीने है वो promises जीने है जो हमसे party करती है बड़े बड़े लोग आकर हमसे promises करते है government आकर हमसे promises करते है बट हमसे ये जिन्दगी बहुत दूर रखते है आते हैं आकर हमें promise करते हैं नहीं रहा दिखाते हैं बोलते हैं यह होगा वो होगा करते कुछ नहीं है उनके प्राविसेज एकदम खोखने हैं कभी-कभी तो न्यूज में भी उन्हें सुनने को मिलता है इन बिचारे लोगों को इन बिचारे लोगों को अच्छी जगाओं पर भेजा जाएगा इन बिचारे लोगों की मदद की जाएगी वा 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 इन बिचारे लोगों को विलिजेज में शिप्ट कर दिया जाएगा जहां पास में थियेटर होगा पास में स्टोर होगा इने कोई चिंता नहीं होगी अरे वा मंत्री जी वा वा बहुत अच्छा बहुत अच्छा ये सारी चीजे हम न्यूज में सुनते हैं कि हम लोगों को खरीद लिया जाएगा कि किस तरीके से हमारी जिन्दगी को बहतर बनाया जाएगा हमें विलेज में ले जाया जाएगा वहाँ पर मूवी थियेटर होगा वहाँ पर बाजू में स्टोर होगी और हमें पूरे दिन कुछ नहीं करना पड़ेगा पूरे दिन आराम करेंगे बस ये प्रॉमिसेज किये जाते है ये प्रॉमिसेज उनसे किये जाते है कि तुम्हें तो अपने बारे में सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी यह प्रॉमिसे उन्हें खूब सुनने को मिलते हैं कभी न्यूज में देखने को मिलते हैं यह क्या सोचेंगे इन गरीबों के बारे में यह तो खुद ग्रीडी गुड़ दूर्ड है अरे यह तो खुद बेनिफिसेंट बीस्ट और फ्रे है यह तो पहले अपने फाइदे के बारे में सोचते हैं यह तो खुद लालची है यह किसी का अच्छा करने से पहले किसी का भला करने से पहले अपने बारे में सोचते हैं ये तो सिर्फ और सिर्फ भला करने के रूप में किसी का शिकार करना चाहते हैं ये तो सिर्फ ये चाहते हैं इनकी जमीने हडपलो इनके घर हडपलो इन्हें कह दो इन्हें मिल जाएंगे मकान मिल जाएंगे पैसा दे देंगे ये लोग तो खुद यहां पर कही न कहीं calculate करते हैं अपने पाइदे के लिए सारा काम करते हैं इन लोग को promises करते हैं इनका क्या भरोसा ये क्या ही करेंगे पर ऐसे promises कही न कहीं ऐसे यहां पर पूरा का पूरा इनोंने जो हिसाब लगाया होता है कि ऐसा करना, आप ये खाली कर दो, यहाँ कोई नहीं आता, ये जमीन हमें दे दो, हम यहाँ मॉल बनाएंगे, हम यहाँ पर ऐसे डिपार्टमेंटल स्टोर्ज बनाएंगे, और आपको पैसा देंगे, रहने के लिए घर देंगे, ये सब कुछ हमें कन्फ्यूज करता है, समझ नहीं आता कि सच में ऐसा होगा या नहीं, ये प्रॉमिसेस कभी पूरे होंगे या नहीं, ये प्रॉमिसेस शायद कभी पूरे नहीं होंगे, क्योंकि सिर्फ ये प्रॉमिसेस उनका फाइदा उठाने के लिए किये गए है, ये प्रॉमिसेस उनके फाइदे के लिए नह का यहां पे तो उनकी जिन्दगी इन लोगों के इशारों पे चलेगी फर बोला कि हमें भी तुम अपने जैसा बना दोगे जो दिन भर सोते हैं और रात में जाकते हैं हमारे पास कोई काम नहीं होगा करने का तो हम लोग दिन भर सोते रहेंगे और रात में जाकते रहेंगे क्या हमसे हमारे जीने का करीक़ा हमसे हमारी लाइफ साल झिन जाएगी गगों यार इन लोगोंको आपका पैसा चाहिए आपकी मदद चाहिए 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 कि की छोटू शी हो इतनी जिन्दकी को इतना कgorna चाहते हैं आधेनों मैं सो रहे हैं रापों में रिले देख रहे हैं कि यह जब वह वह सुएंगे और रात में जागे एनिवे ये ग्रीडी गुड़ दूर्स और बैए इसन बीस्ट और प्रे से काफी ज़्यादा वह वह सकते ही है इन में आप गुड़ों कोवह तेशीर कर सकते हैं यहां पर आपको दो हैं को आपको अलिटरी स्च Kelly को मिलया दूर्स ग्री इन ड्रेंगे और समयलर्डी बेनेफिस एंपेंट बबो χार्य है तो यहां पर भी आपको अलुश्म डेखने को मिलेगा इसके साथ में दोनों के अंदर आपको oxymoron भी देखने को मिलेगा क्योंकि greedy good doers लालची और दूसरों का अच्छा चाहने वाले दोनों ही opposite है दो opposites को एक ही term में रखते हैं तो oxymoron होता है similarly यहाँ पर देखो beneficent किसी का अच्छा चाहने वाले beast of prey किसी का शिकार करने वाले दोनों ही उल्टे है एक साथ place कर दी है तो oxymoron होगा तो basically यहाँ पर यह literary device जो है present है और इस पर काफी ज़्यादा questions जो है वो पूछे जाते है हाँ जी अब जब ऐसा होता है तो एकदम से you know it like poet कहते है तुम लों का पता नहीं कि तुम्हें इनकी एक दुखदर्द पीड़ा दिखती है के नहीं दिखती है बटना मेरे से तो अब नहीं हो पा रहा है sometimes I feel myself I can hardly death अधिया मुझे मेरको तो कभी-कभी लगता है कि मैं सहनी नहीं कर पाऊंगा यार मुझसे इनको इस तरीके से देखना इक पर देखो तो सही है The thought of so much childish longing in vain एक बच्चे की लए बाट अच्छी टाकत होती आपको बताएं एक बच्चे का बहुत अच्छा trade होता है वो हार नहीं मानता वो हार नहीं मानता क्योंकि इसे calculations नहीं आते हैं उसे सिर्फ सपने देखना आता है और उनने पूरा करना आता है हो हार नहीं मानता उसकी इच्छा जो होती है उस इच्छा को कभी ओफ नहीं नहीं देटा है उसकी- इनकी डिजाइड जो है कि यह इसे ही रोट साइड स्टैंड लगा कर खड़े रहेंगे और यहाँ कोई सच में आएगा इन की eyes कोई लोग यहां पर आएंगे रुकेंगे उनसे कोई नहीं आएक कोई कुछ नहीं खरी देगा ऐसा पोईट कहते हैं कि तुम देखो ये ये लोग कितने इनोसेंट है ये कितने जादा इनोसेंट है आप देखना ये जो विंडो है इनके रोट साइट स्टैंड पे इन्होंने एक विंडो लगा रखी है उस विंडो पे सुबह शाम इंतजार क कि कोई आएगा गाड़ी रुकेगी ब्रेक सुनाई देंगे देखेंगे कोई आया है और कुछ खरीदने के लिए आया है उनके उन चहरों के पीछे कि सैडनेस नहीं देखती है तुम्हें वो जो खिर्की पर वो इंतजार करते हैं अपने अपनी सैडनेस को छुपाये के पीछे वो छुपी हुई sadness उन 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 उम्मीदों को उन होप्स को जो हर दिन किल होती है हर दिन वो इंतजार करते हैं और हर दिन कोई नहीं आता कोई नहीं रुपता कोई कुछ नहीं खरीबता उम्मीद रहती है एक होप रहती है एक प्रेयर रहती है कि कोई आएगा और आकर हमसे हमारी सब्वियां खरीदेगा हमसे हमारे फ्रूट्स खरीदेगा और पूरे दिन इंतजार रहता है पर कोई आता नहीं अब यहां पर जब ऐसा उन्होंने सोचा है कि ठीक है यह लोग आराम से इस तरीके से पूरे दिन इंतजार करते रहते हैं वहीं पर बैठे रहते हैं ठीक है वेट करते रहते हैं कोई आएगा रुकेगा तो कभी कभी ब्रेक सुनाई देते हैं हाँ हाँ आवाज सुनाई द किस तरीके से इतजार करते होंगे और कोई आता होगा तो एक दम से उठ जाते होंगे कि हाँ इन्हें क्या चाहिए हाँ यह क्या खरीदेंगे पर वो लोग आते हैं कोई एक अगर रुपती है थाउजन बहुत सादा इतनी सारी सेल्फिश कार्ज जो है वह यहां से चली जाती हैए caller रुपती है पह cold रख्र चैًशंआ कुछ लाने वाले लोग है अगया जो सीपने बारे में सोचते हैं और किसी और के बारे में नहीं रहते हैं उनमें से एक दुक्की कार्ज वह रुपती है और बोलती है फारमार क्या राइस है इन वैरीस कहा क्या प्रास है स्क्वाश को होई एक रुकता है प्राइस इंक्वाईर करने के लिए एक और रुका तो तो सिर्फ और और वार्फ घ्श को ख़राब करने के लिए ब्रेक्स लगे तो उम्मीद जगी कि रुकेगा कुछ खरीदेगा पर इसने तो रिवर्स दे लिया यूटर्न मारेगे सिर्फ और सिर्फ याड का इस्तमाल किया अपनी गाड़ी को गुमाने के लिए घास खराब कर दी एक चीज भी नहीं खरीद कर लेकर जाए अरे इतना इन्विजिबल है क्या यह रोट साइट स्टैंड के यहीं से गाड़ी गुमाते हो तुम्हें दिखता नहीं है कुछ खरी देखे हो कहां है यह जगें अब कोई रुका तो जगें पूछने के लिए कि अरे भाईया यह कहां है और अनादर तु आस्टू आस्टू पूलते अहो भाईया पेट्रोल बेचते हो अब तो गुसा आ गया है पूएट को पूएट इस लाइक दे कुड़िन डे हैड नन डे इन्ट इटी रुखते हो और पूछते हो यह जैस बेचते हैं पेट्रोल बेचते हैं अरे दिखता नहीं है रोट्साइट स्टैंड है बेरीज पड़े हुए है लोकी पड़ी हुई है यह पल और वेजिटीबल बेचते हैं यह पेट्रोल दिखता है तुम्हें स्टेशन दिखता है गुसा आ चुका है क्रॉसली का मतलब होता है अरोगे इस गम गुसे में आ चुके है पोएट वह दिखता नहीं है मदद तो करते नहीं हो इरिटेट और करने लग जाते हो त इसके बाद में फाइनली अभी एकदम लास्ट वाला पेरिग्राफ पे पौछ चुके हैं पोएट और नाचरली पूरी की पूरी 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 के अंदर उनकी टोन जो है वो पिटी की रही है और यहां पे तो एकदम ऐसा है कि एकदम एंड हो चुका है उनकी पिटी का य गवर्मेंट के पास इतना पैसा है इन इंवेस्टर इन लोगों के पास इतना पैसा है है पर इन के लिए कुछ है कि 12 के पास में इतने साधा तरीके हैं जिन तरीकों से तुम अपने वह अपने लो दूरोटी सब्सक्राइब करने चाहिए इनको भी इनको भी मदद करनी चाहिए यह लोग इनकी इनलोगों का भी डेवलप्मेंट अब यह भी जी सके सब्सक्राइब कर सकरें नहीं चाहिए लग्जुरी अरे कम से तो करें किसी को नहीं जिकता है इंसा पर Pack ये कितना जादा पीन में ये नहीं दिखता ये इतनी जादा लोग जो यहां पर है ये कंट्री साइड पर रहने वाले जो लोग है इनकी चीखे नहीं सुनाई देती तुम्हें इनकी कंप्लेंड नहीं सुनाई देती तुम्हें अगर अगर इनकी चीखे तुमारे तक नहीं पॉचती है अगर नहीं पॉचती है यह चीके तुम्हारे तक अगर नहीं important है यह complain तुम्हारे लिए क्षाब कर दो कि इन तो पर इलीफ मिलेगा इनको इनकी suffering से आजाद करड़ दो इनकि'm से कम यह रोज रोज गुदK के तो नहीं मरेंगे अगर तुम तुमने कान अपने बंद कर लिये हैं इनकी चीकों के लिए इनके इनके कंप्लेंट के लिए इनके रोने के लिए तो अब आजाद कर दो इने अगर तुम इनकी मदद नहीं कर सकते हो तो कम से कम इने रिलीस तो कर दो इनकी सफ्रिंग से मार दो इने पोईट बोलती है I can't help owning the great relief it would be to put these people at one stroke out of their pain खतम कर दो ना यार इने खतम कर दो किस ता अगर तुमें नहीं सुननी है इनकी कम्प्लेन या तो ऐसे या वैसे या तो मार दो इने खतम कर दो ना रहेंगे ये ना होगी इनकी सप्रिंग या तो मदद करो ना इनकी सुनो ना इनकी कम्प्लेन and then next day as I come back into the same I wonder how I should like you to come to me and offer to put me gently out of my pain कैसी बाते करता हूं यार मैं भी शाय दूसरे दिन जब मैं भी अपने होशो आवाज में आऊंगा और सोचूंगा कि कैसा हो था कोई मुझे भी मेरी सप्रिंग से रिलीज कर देता मुझे मार के तो क्या ये तो क्या ये सही होता क्या ये सही होता कि कोई मुझे भी रिलीज कर देता मेरे दुख से मुझे मार के क्या ये एक लौता ओप्शन है ये इसका एक बहुत देफ वाला इंटरप्रेटेशन बहुत प्रॉमिनेंट इंटरप्रेटेशन है क्योंकि मतलब अगर हम इसके अनालेसिस को देखते हैं तो ब्रॉडली जितने भी लोग हैं वो इसी तरीके से इसे अनलाइस करते हैं कि Robert Frost यहां पर यही कहना जाते हैं कि इन्हें खतम करके इनकी सफ्रिंग को एंड कर दो पर देन उसके बाद वो खुद सोचते हैं कि या अगर मुझे भी मेरे पेंट से रिलीज होना होता मुझे भी रिलीव फिल करना होता तो क्या मैं भी मैं भी मरना सुईकार करता तो पर कई ना पर यहां पर यह एक बात हमारे को कहना चाते हैं कि लोग इतना सफर कर रहे हैं कि मरना शायद लास्ट और यह अगर आपने शाए मばने इनकी मदद लिए यह एक interpretation है इसके साथ साथ में कहीं न कहीं एक interpretation यह भी हो सकता है कि क्यों ना सारे लोग in complaints को इनकी चीखों को इनकी आसुओं को देखें और चूना हम लोग सब हाथ बढ़ाएं इनकी मदद करें पर शायद दूसरों के बारे में सोचना तो इस दुनिया से हो ही नहीं पाएगा ना क्योंकि दूसरों के बारे में अगर हम सोचेंगे तो हम मर नहीं जाएंगे दूसरों के बारे में कुछ सोच लेंगे तो क्या, मतलब एक तो ख्वाब होगा यह तो, कि किसी एक इंसान ने अपने इंटरस्ट को छोड़के किसी और के बारे में सोच लेंगे यह भी एक soft interpretation है जो यहाँ पर हम क्यारी गर सकते है सबसे prominent interpretation यही है जो मैंने आपके साथ में शेयर किया multiple interpretation वाली form है बर जो theme के साथ जाता है वो यह यह तो पूरा form हमने complete कर लिया और इसका theme क्या हो सकता है कि कि किस तरीके से एक तरफ ऐसे लोग है जिनके पास भगवान ने, गवर्मेंट ने सब तरीके से सब कुछ दिया है और एक तरफ ऐसे लोग है जो सफर कर रहे है शायद भगवान भी उनकी नहीं सुन रहा है लोग भी उनकी नहीं सुन रहे है और उनके पास सिर्फ एक ही option है अपनी suffering से release, you know relieved feel करने का और वो शायद मौत है और ये दो हिस्से है ये दो जिन्दगिया है ये दो worlds हैं ये दो अलग-अलग societies है तो यहाँ पर क्या हम लोग इतने selfish हो गए हैं कि हम अमारे share में से हमें इतना सब कुछ कही ना कही मिला है तो उसमें से थोड़ा कुछ भी इनके साथ शेयर नहीं कर सकते कि हम अपने आपको जिन्दा रखने के लिए अपना थोड़ा सा भी थोड़ा सा भी पैसा इनके साथ शेयर नहीं कर सकते तो इस अर्ज आपको यहाँ पर पोवम में देखने को मिलेगी एक तरफ एक्सपेक्टेशन खोप, वांट, लॉंगिंग यह भर भर के आपको देखने को मिलेगी और दूसरी तरफ आपको देखने को मिलेगी किस तरीके से लोग लाजची हैं किस तरीके से लोग अपने बारे में सोचते हैं अपना सेल्फ इंट्रेस्ट कितने सेल्फिश लोग है स्वार्थी है और इन दोनों के बीच का वो ब्रिच है और रोज साइट कर देना इस वीडियो को अपने सारी फ्रेंज के साथ शेयर करना बिल्कुल मत बूलना और कॉमेंट डाउन करना because we are chatting in the comment section all right there I will see you in the next one bye bye take care don't forget to like share and subscribe I love you